प्रिय दर्शकों, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel में। मैं हूं आप सभी के साथ देवभूमि ऋषिकेश उत्तराखंड से आचार्य आशीष। फटाफट चर्चा कर लेते हैं। आज हम लोग यहाँ पर बृहस्पति और शुक्रास्त को लेकर, यानी गुरुअस्त और शुक्रास्त को लेकर हम आज की वीडियो में चर्चा करेंगे। लेकिन दर्शकों, यदि आप नए दर्शक हैं, पहली बार आप हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं, तो आप निश्चित रूप से आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे ताकि आने वाले समय में आपको नियमित रूप से ज्ञानवर्धक चर्चाएं, ज्योतिष की विभिन्न योगों की वीडियोस और साथ-साथ में मुहूर्त आदि की भी जानकारी समय-समय पर मिलती रहे। खासकर जो हमारे आ, हमारा चैनल Adhyatmaurjyotish है, उस पर मैं आपको विभिन्न ऐसे स्थान जो पौराणिक स्थल होते हैं और ऐसे दार्शनिक स्थल होते हैं, उसकी भी वीडियोस आपको कभी-कभी उपलब्ध कराता हूँ। तो दर्शकों, आज हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे। एक बीच में एक बात और रखना चाहूँगा, यदि आप का कोई भी वीडियो के से संबंधित कोई प्रश्न आपके मन में उठता है, आप उसे लिखना चाहते हैं, कोई सुझाव आप हमें देना चाहते हैं, या किसी खास प्रसंग पर आप प्रमाणिक रूप से कोई वीडियो प्राप्त करना चाहते हैं, तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें। किसी भी रूप से आप व्यक्तिगत अपनी कोई जानकारी लेना चाहते हैं, आप जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं, या अपने या अपने बच्चों की, अपने रिश्तेदारों कोई जन्म कुंडली का विश्लेषण आप करवाना चाहते हैं, या फिर अपने व्यक्तिगत रूप से मुहूर्त आप लेना चाहते हैं, गृह प्रवेश अपनी राशि के अनुसार, गृह प्रवेश, गृहारंभ या विवाह आदि का मुहूर्त है, अन्नप्राशन का मुहूर्त है, किसी भी रूप में आप उनकी जानकारी चाहते हैं तो नीचे लगातार अपॉइंटमेंट नंबर फ्लैश हो रहे हैं, आप उस पर व्हाट्सएप पर अपनी डिटेल भेजकर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आज खास जानकारी मैं आज शुक्रास्त और गुरुअस्त को लेकर आपको यहाँ पर दे रहा हूँ कि ऐसे कौन-कौन से कार्य हैं कि हमें जो शुक्रास्त और गुरुअस्त में नहीं करना चाहिए, अर्थात क्या कार्य हमें करने चाहिए, क्या नहीं करने चाहिए। कई बार कई लोगों का मानना ये होता है कि वो लोग कहते हैं कि इसमें दैनिक पूजाएं नहीं होती हैं। अर्थात मैं पूरी डिटेल में बात करूंगा कि क्या-क्या कार्य हैं जो हम कर सकते हैं और जो नहीं करना चाहिए। तो दर्शकों, मैं इस पर चर्चा करूंगा। अब हम लोग गुरुअस्त और बृहस्पति अस्त को पहले समझ लेते हैं, फिर उसके बाद चर्चा हम लोग करेंगे। देखिए, जब बृहस्पति और शुक्र सूर्य के बिल्कुल निकट आ जाते हैं तो सूर्य के तेज से वह अस्त कहलाए जाते हैं। जब हम जन्म कुंडली का निर्माण करते हैं तो जन्म कुंडली के अंदर जब भी सूर्य के साथ कोई ग्रह पड़ता है, यानी उदाहरण के तौर पर हम समझेंगे कि मानो लग्न में हमारा सूर्य बैठा हुआ है और सूर्य के साथ ही हमारे बृहस्पति बैठ गए हैं या शुक्र बैठ गए या कोई भी ग्रह बैठ गया, तो उसको हम यहाँ पर अस्त मानेंगे वो सूर्य से, क्योंकि सूर्य का प्रकाश, सूर्य का तेज इतना है कि उसके साथ वह अस्त हो जाता है। तो सबसे पहले तो हमें अस्त को समझना है। खासकर मैंने ग्रामीण अंचलों में या कई जगह में, उत्तर प्रदेश के कई हिस्से या महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, लोगों को इस प्रकार से भी कहता हुआ सुना बिहार में कि तारा अस्त कब है।
खासकर वीडियो के comment में भी काफ़ी लोगों के प्रश्न आते हैं इस प्रकार से, और व्यक्तिगत फ़ोन कॉल्स के माध्यम से भी लोग पूछते हैं कि तारा अस्त कब हो रहा है। लेकिन तारे तो ये सारे ही हैं। ऐसे में हम सिर्फ तारा अस्त कह करके इसको बात को खत्म कर लें, इतना नहीं। हमारा क्वेश्चन ये होना चाहिए कि गुरु से संबंधित है तो बृहस्पति कब अस्त होंगे और शुक्र है तो शुक्रास्त कब होंगे। तो इसी प्रकार से तारास्त इसी हम इसी को हम लोग समझते हैं और कहते भी हैं। तो इस बात को आप सबसे पहले समझ लें कि बृहस्पति और शुक्र जब ये सूर्य के निकट आ जाते हैं तो हम शुक्रास्त या गुरु अस्त के रूप में इसको समझते हैं, यानी ये अस्त हो जाते हैं। वह समय कुछ विशेष कार्यों के लिए शुभ नहीं माना जाता है। क्यों? क्योंकि हम तारा बल जब हम लोग देखते हैं तो उसमें गुरु बल है, शुक्र का बल है या चंद्र बल है। जैसे विवाह में भी हम लोग गुरु बल को देखते हैं, चंद्र बल को देखते हैं, सूर्य बल को देखते हैं, त्रिबल शुद्धि कहा जाता है उसको। मैं इस पर भी एक वीडियो बना चुका हूं, आप उसको भी देख सकते हैं कि विवाह का मुहूर्त कैसे निकालते हैं। एक वीडियो मैंने इसके लिए बनाया है अलग से, आप उसको खुद देख सकते हैं। दूसरा, विवाह के मुहूर्त की कि मुहूर्त में हम क्या क्या चीजें विशेष देखते हैं। तो इस प्रकार से जो है ये शुक्रास्त और गुरुअस्त होते हैं। इनमें कौन से कार्य त्याज्य हैं, मैं आज इस पर चर्चा करूंगा। यदि हम गृह निर्माण करते हैं या नवनिर्मित घर में प्रवेश करते हैं, दोनों स्थिति में, तो यहां पर शुक्रास्त और गुरुअस्त के अंदर हमें नहीं करना चाहिए। यदि हम बात करें कुआं है, तालाब है, कोई टैंक हम खुदवा रहे हैं, ये सिंचाई के लिए कोई पंप आदि का निर्माण कर रहे हैं, हम पंप लगवा रहे हैं, वहां पर खुदवा रहे हैं, यानी बोरिंग करवा रहे हैं, कुआं खुदवा रहे हैं, तो ऐसे कार्य भी हमें इस समय नहीं करने चाहिए, यानी शुक्रास्त और गुरुअस्त में। बगीचा हम कोई लगा रहे हैं, यानी आम के बगीचे हैं या हम फलदार कोई भी हम बगीचा लगा रहे हैं, तो हमें इस समय कार्य आरंभ नहीं करना चाहिए। कोई खास व्रतारंभ हम कर रहे हैं किसी खास उद्देश्य से, या व्रतोत्सर्ग हम कर रहे हैं, तो दोनों अवस्थाओं में हमें गुरुअस्त और शुक्रास्त में नहीं करना चाहिए। दस महादान, यदि हमने विशेष रूप से कोई दान का हमने विचार बनाया और दस महादान हम कर रहे हैं, तो हमें वो भी इस समय नहीं करने चाहिए। दान देने का दस महादान विशेषकर, ये नहीं कि हम किसी कोई चीज़ दे रहे हैं उसका दान हम करना चाह रहे हैं तो उसका हम नहीं करें, ऐसा नहीं है। स्पेशली हम दस महादान कर रहे हैं, जैसे कि इसमें अश्वदान है, स्वर्णदान है, तिलपात्र का दान है, वाहन आदि, भूमि, भवन, कन्या, इन इस प्रकार का जो हम स्पेशली दान कर रहे हैं वो हमें नहीं करना है।
कोई विशेष यज्ञ हो गया, सोम यज्ञ है, कोई प्राण प्रतिष्ठा है, तो उसको भी हमें नहीं करना चाहिए। दीक्षा आदि की बात आती है कि हम यदि गुरु मंत्र ले रहे हैं, क्योंकि गुरु मंत्र अपने जीवन में गुरु धारण करने की एक परंपरा है हमारे सनातन पद्धति में, और गुरु के बिना, गुरु बिना भवनिधि तरह ही न कोई, अर्थात गुरु का स्थान काफ़ी हमारे यहाँ जो है श्रेष्ठ और जरूरी माना गया है। तो दीक्षा हम यदि ले रहे हैं तो हमें ऐसे समय पर नहीं लेना चाहिए जब गुरुअस्त और शुक्रास्त चल रहे हों। अन्नप्राशन आदि, अन्नप्राशन के बाद भी जो है अन्य संस्कार है, जैसे कर्णभेद है, मुंडन संस्कार है जिसको हम चूड़ाकर्म कहते हैं, उपनयन संस्कार है, या केशांत संस्कार है, या वेदारंभ संस्कार है, हम वेद का अध्ययन करना प्रारंभ कर रहे हैं गुरुकुल परंपरा के अनुसार, तो ये, या विवाह का मुहूर्त है, विवाह आदि, तो ये भी हमें शुक्रास्त और गुरुअस्त में नहीं करने चाहिए। तो आपने देखा होगा खासकर जब ये विवाह है या गृह प्रवेश, मुंडन, तो कुल मिला के ये जो है, जो ऐसे कार्य हैं, ये हमें गुरुअस्त और बृहस्पति के अस्त होने पर नहीं करना है। बृहस्पति एवं शुक्र के अस्त होने का विचार अन्नप्राशन के पूर्व के संस्कार, जैसे कि जातकर्म है, नामकरण है, निष्क्रमण है, अन्नप्राशन है, तो जो कि एक निश्चित आयु में करने होते हैं, इसका एक समय सीमा तय होती है, तो इसके लिए जो है इसका विचार नहीं किया जाता है, ये आराम से कर सकते हैं। लेकिन किसी कारणवश अन्नप्राशन के पूर्व के संस्कार निश्चित समय पर नहीं किया गया हो तो उसके बाद करने के लिए, अगर मान लो समय तीन साल में हमने तब नहीं किया या नहीं कर पाए, तो उसके बाद अगर करने के लिए तो बृहस्पति और शुक्र अस्त अगर चल रहे हैं, अगर मान लो वो अवधि निकल चुकी है और उसके बाद हम अगर कर रहे हैं, तो हमें गुरुअस्त और शुक्रास्त इन दोनों के समय को छोड़ देना चाहिए। आप समझ गए होंगे, जैसे कि हमें तीन साल में मुंडन करना है लेकिन हम नहीं कर पाए, अब हम चौथे साल या पांचवें साल का, चौथे साल में हम कर रहे हैं, या मतलब उसके समधि अवधि के बाद कर रहे हैं, किसी भी चीज़ को उदाहरण के तौर पे कह रहा हूँ, तो हमें फिर गुरुअस्त और शुक्रास्त का विचार करना चाहिए। अब बात आती है कि राज्याभिषेक, किसी को कोई पदाभिषेक होना है, किसी पद पर जो है उनको नियुक्त होना है, तो ऐसे में आधुनिक समय में कहा जा सकता है कि नई सरकार का गठन, पदग्रहण हो या मंत्रिमंडल का पदग्रहण हो, अब वो तो अलग विषय है, लेकिन जो इस उसका आधार है उसके लिए भी हमें इस चीज़ का विचार करना चाहिए। या फिर हम किसी राज्य प्रतिनिधि से, किसी राजा महाराजा से हम व्यक्तिगत रूप से कोई विशेष भेंट करना चाह रहे हैं, तो वह भी हमें इस अवस्था में नहीं करना चाहिए। कोई पवित्र तीर्थ स्थानों की हमें यात्रा करनी है, कोई विशेष यात्रा पर हमें निकलना है, तो भी हमें इस समय को जो है छोड़ देना चाहिए। किसी देश की हमें प्रथम यात्रा करनी है, हम किसी देश में पहली बार जा रहे हैं, तो उस समय भी हमें नहीं करना चाहिए। अब हवन यज्ञ आदि में जैसे लोग कहते हैं कि नहीं शुक्रास्त चल रहे हैं, तो दैनिक हवन इसमें हम कर सकते हैं, उसकी कोई दिक्कत नहीं है।
कोई विशेष कामना परक कोई यज्ञ नहीं इस समय करना चाहिए। इसके साथ ही और क्या कर सकते हैं, इसके जैसे कि आपने देखा होगा कि नित्य पूजा है, उसमें इसमें कोई दिक्कत नहीं है। या हमें कोई नवग्रह का अनुष्ठान कराना है, मान लो सूर्य की दशा चल रही है, हमें उसका अनिष्ट फल प्राप्त हो रहा है, तो ऐसे में हम गुरुअस्त शुक्रास्त का बहुत विचार नहीं करेंगे और उन जपादि को हम कर सकते हैं। या जन्मदिन की पूजा हो, मान लो जन्मदिन तो आज है, अब शुक्रास्त चल रहे हैं तो अगले महीने थोड़ा नहीं होगा, तो इसलिए जो है जन्मदिन इत्यादि की जो पूजा है उसका हवन है, या उस समय सत्यनारायण भगवान की आप कथा करा रहे हैं, सुंदरकांड आदि का पारायण पाठ करवा रहे हैं, तो इनमें उन चीज़ों का विचार नहीं किया जाएगा कि शुक्रास्त हैं या गुरुअस्त हैं, वो आप आराम से कर सकते हैं। तो कुल मिला के मैंने जो आपको बातें बताई, बृहस्पति और गुरु अस्त होने के साथ साथ छह छह मास का या अधिक मास में भी जो है हमें बृहस्पति अस्त शुक्रास्त होने के साथ साथ छः मास और अधिक मास में भी हमें ये सभी कार्य नहीं करने चाहिए। और इसके साथ साथ खास बात, यदि अस्त होने के कुछ दिन पूर्व, उदय होने के कुछ दिन तक ये ग्रह बलहीन रहते हैं। इस बात को हमें थोड़ा और समझना होगा। जैसे कि ग्रह अस्त होने के कितने दिन पूर्व और कितने दिन बाद उदय होने के, तो इसमें जो है ये तब तक बलहीन रहते हैं, इस पर मतांतर हैं। तो कम से कम बृहस्पति और शुक्र अस्त होने के से तीन दिन पूर्व, अगर मान लो तीन दिन बाद ये अस्त हो रहे हैं तो तीन दिन पहले से आप इसको बलहीन माने, और उदय होने के तीन दिन बाद तक हमें कायदे से इन कार्यों को वर्जित कर लेना चाहिए, इनको छोड़ देना चाहिए। जो बृहस्पति और शुक्र अस्त होने की स्थिति में त्याज्य हैं उन सभी कामों को, क्योंकि इन दिनों ग्रह वृद्ध व्यक्ति या नवजात शिशु की तरह होते हैं, जो कि उनकी क्षमता अधिक नहीं होती है, वो अपने कार्य करने में सफल नहीं हो पाते हैं। दर्शकों, कैसी लगी आपको चर्चा? वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें, ताकि आपके सभी लोगों, आपके जो हैं, आपके प्रियजन हैं, उन तक भी ये खास ज्ञानवर्धक चर्चा पहुंच सके। आप सभी हमारे साथ बने रहें और देखते रहें अध्यात्म और ज्योतिष। आप सभी का धन्यवाद।